नमस्कार दोस्तों मौं डॉक्र गौराव आपका आच यह वीडियो में बहुत-बहुत करता हूँ दोस्तो आज कि इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं सापताहिक राशी फल के बारे में weekly राशीफल के बारे में जो कि 22 जुलाई से 28 जुलाई 2019 के लिए होगा ये राशीफल धनु राशी के जात्कों के लिए होगा दोस्तों सबसे पहले तो आपसे एक बाश शेयर कर दूँ जो अपने हर राशीफल के वीडियो में शेयर करता हूँ के लिए को IKikoa के जात्कों के लिए ये सबसे पहले मैं आपको बदा दूँ कि कही valid के योग इस्पेशली प्रतिष्ठा में लाव के योग मुझे बनते में नजर आ रहे हैं आप चाहे कोई भी कारी करते हो चाहे आप नौकरी करते हो वेबसाइट करते हो चाहे आप किसी प्रोजेक्ट पर हो चाहे उम्रा के किसी भी पड़ाव पर हो समा सेवी हो राजलीती में हो जिस पैसा मत दे दिदीए अंदिमिश्वास किसी पर मत कीजिए यह यहां पर आपके बप्रोजंट कर रहे हैं ऊस में आपको सह रहा जाये उसमें कि पॉइंट मगरें किसी यगे पर मिलते पॉइंट मिलकर के आपको और आगे बढ़ाया जाए या फिर आपका प्रमोशन भी एवर हो जाए प्रमोशन नहीं भी होता है सब्ता तो कहीं न कहीं आपके इसी फाइल आगे बढ़ा दी जाए तो इसे योग हैं साथ या बिजनस करते हैं तो वहाँ पर भी मुझे आप नवचा न हो सकता है कि आपके जो बिजनस ऐसोशेशन है या फिर आपका कोई समाज है वहाँ पर आपका नाम लिया जाए आपकी प्रतिष्णा वर्दी की जाए आपकी ग्लोरी हो लेकिन इसी के साथ साथ फिर मैं वह दिवे नजर आ रहे हैं नौकरी भी करते हैं तो एप्रेजल हो मैंने यह जरूर कहा है लेकिन इसकी फाइल आगे बड़े इसके ज्यादा आपके यहाँ पर चांसे मुझे बंते हैं भी नजर आ रहे हैं ऑब इसपेशिली धन को बचत करके रखना थोड़ा सापके यहाँ पर बड़ा जसक की Tyek बड़ें चर्चा करते हैं परिवार की बरिवारी किस्तिति की आजम बहुत अच्छी रहें की बहुत शांदा परिवार से सहीयोग भी मिलेगा परिवार के साथ संबंदों में बदोरता भी आएगी इसके बाद स्टुडेंट्स के लिए कहूंगा कि महनत ज्यादा कीजिए सफल बनिये सब्सक्राइब आपके लिए महनत आपसे ज्यादा लेगा लेकिन आपको रिटर्स भी उतने आपको यह लग सकता है इस पेशली शारीलिक स्वास्त की बात करें आपको यह लग सकता है कि या सीर बगएरा ज्यादा दुख रहा है या लबी बिमारियां जो होती है जैसे डाइबडेस थारा इडापटेंशन इस तरह की बिमारियों में भी आपको कही ना कहीं दिक्कत ह हो सकती है तो उसका धियान रखने की बहुत खास जरूरत है अपने इमको स्वास्त का भी ध्यान रखने के ज़रुरत है यहां आप बीमार पड़ने बहुत ज़्यादा योग है लेकिन बबा向 बिमार नहीं भी पड़ता है कि या बीमार होने के योग मुझे बंते हो नजर आ रहे हैं तो शारीरीक स्वास का ध्यान रखने की खाजी जरूरत है इसके बाद में यदि हम चर्चा करते हैं आपके प्रेम प्रसंग की तो प्रेम प्रसंग में कहीं न कहीं किसी का सहयोग साथ न मिले जिसका acceptance चाहते हैं ज तो शारीरीक स्वासा मुझे दिखता है तो शीजिए प्रॉब्लम मुझे इसमें नजर आती है तो दोश्तों यहाँ पर हमने चर्चा की धनुराशी के जातकों की कि इनके लिए जो समय है जो सब्ता है वो कैसा जाने वाला है मुझे विश्वास ही कि आपको इबाद समझ म जानने को मिलता ही रहते हैं लेकिन यहाँ पर आपको खुद की कुद्यक सब्सकराइब करते हैं चले दोस्तों आजिक विडियों में आपसे विदा जाओगा नमस्कार